आपकी नाक से सारे ब्लैक हेड Whitehead चले जाएंगे, आपकी स्किन और भी ज़्यादा ग्लोइंग हो जाएगी। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसा डीआईवाई मास्क शेयर करूंगी जिसे आप बनाते हो। अगर आपको अचानक कहीं जाना हो, शादी या पार्टी में, आपके पास पार्लर जाने का टाइम नहीं है, घर पे इतना सारा डीआईवाई करने का भी टाइम नहीं है, तो ऐसे में आप क्या करोगे? तो आप ये वाला डीआईवाई मास्क बनाकर यूज़ कर सकते हो। इसको बनाने में आपका टाइम भी बिल्कुल नहीं जाता और इसको लगाना भी बहुत इजी है। इसे एक बार के यूज़ में आपके सारे ब्लैक हेड Whitehead गायब हो जाते हैं। साथ ही साथ आपके फेस पे गोल्डन ग्लो आता है, ऐसा लगता है जैसे आपने पार्लर में जाके फेशियल करा है। यकीन नहीं होता तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए और बनाकर यूज़ करेगा, आपको यकीन हो जाएगा। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं इसके लिए आपको क्या करना है। इसके लिए आपको लेना है आधा चम्मच कॉफ़ी। कॉफ़ी में कैफीन होता है जो आपकी स्किन को इंस्टेंट लाइट और ब्राइट करता है। देन ले पिंच ऑफ टर्मरिक, आधा चम्मच चंदन पाउडर, इसमें एक चम्मच गुलाब जल डालकर इसको हल्का सा मिक्स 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 कर लें। लास्ट में आपको लेना है कोई भी पील ऑफ मास्क। मैं यहाँ पे एवरुथ का ले रही हूँ, ये आपको मार्केट में दस रुपये में मिल जाएगा। इसको डालकर इसे अच्छे से मिक्स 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 कर लें। आपका डीआईवाई मास्क बनके रेडी हो गया है। इसको लेकर अपने चेहरे पे एक थिक लेयर लगा लें। नोज़ में आपको डबल लेयर लगानी जिससे आपके ब्लैक हेड Whitehead ईजिली निकल जाएं। आपको इसे लगाकर अराउंड दस से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है। बीस मिनट में ये अच्छे से सूख जाएगा। इसमें जो हमने पील ऑफ मास्क ऐड किया है ये तो सभी जानते हैं। इसको यूज़ करने से आपके फेस पे इंस्टेंट ग्लो आता है। जब आप इस मास्क में ये सारी चीज़ें ऐड करते हो, चंदन पाउडर, टर्मरिक, कॉफ़ी, तो ये सारी चीज़ें मिलकर आपकी फेस से पिगमेंटेशन, डार्क सर्कल, sun tan को भी रिमूव करने में हेल्प करता है। साथ ही साथ ये सारी चीज़ें मिलकर आपकी फेस को फेशियल जैसा ग्लो देते हैं। जब ये सूख जाए तो आपको इसे अपने फेस के अपोजिट डायरेक्शन में धीरे धीरे पील करके निकालना है। नोज़ के अराउंड में आप लास्ट में निकालिएगा ताकि आपकी ब्लैक हेड भी अच्छे से निकल जाए। फेस से मैंने मास्क को अच्छे से रिमूव कर दिया। अब मैं आपको नोज से मास्क को रिमूव करके दिखाती हूँ। नोज से भी आपको धीरे धीरे रिमूव करना है ताकि आपके सारे ब्लैक हेड Whitehead निकल जाएँ। इसको रिमूव करने के बाद आपको अपने फेस को नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप लोग देख सकते हो एक बार के यूज़ में मेरी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर और ग्लोइंग हो गई है। मेरे सारे ब्लैक हेड Whitehead एक बार के यूज़ में ही निकल गए। आप लोग लाइव रिजल्ट देख सकते हो। अगर आपको किसी शादी या पार्टी में जाना है, पार्लर जाके आपको घंटों फेशियल कराने का टाइम नहीं है, तो एक बार इस डीआईवाई मास्क को ट्राई करके देखो। ये आपको पार्लर जैसा ही ग्लो देने वाला है। ये आपके फेस से इंस्टेंट सारे टैन को निकालता है, डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन को लाइट करता है, साथ ही साथ आपकी स्किन को और भी ज़्यादा क्लियर और ग्लोइंग बनाता है। इसको यूज़ करने के बाद आप एक कोई भी मॉइस्चराइजर लेकर अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लीजिए। ऐसा आप हफ्ते में एक बार ज़रूर करिएगा। बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे हफ्ते में एक बार यूज़ कर सकते हो। आपको अपनी स्किन से प्यार हो जाएगा, इतना बढ़िया ग्लो आएगा आपके फेस पे। तो प्लीज़ एक बार इसको बनाइए, आपको भी अच्छा लगेगा। इसे ऑल स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी आपको हार्म नहीं करता है। तो एक बार इसको बनाइए और ट्राई करिए।
इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।